नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छी शिक्षाप्रद स्टोरी लेकर आया हूं, जिसका एंडिंग में आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसका आंसर आपको देना है। हालांकि इसका आंसर यहाँ पे भी दिया हुआ है लास्ट में मोरल के रूप में, लेकिन आपको खुद से ही सोचना उसका आंसर क्या है। कुछ टाइम आप पॉज करके आप सोच सकते हैं, और नहीं तो आंसर तो लास्ट में दिया ही हुआ है। तो देखते हैं वो स्टोरी कौन सी और वो क्वेश्चन कौन सा है जो लास्ट में पूछा गया है। तो सबसे पहले देखते हैं हमारी स्टोरी का टाइटल क्या है। टाइटल है calming down a disturb mind. Calming, काम करना यानी होता है शांत करना, कामिंग डाउन यानी शांत करना, ठीक है। अ यानी एक डिस्टर्ब, डिस्टर्ब का मतलब क्या होता है, परेशान। माइंड यानी होता है मन या फिर दिमाग। तो ये पूरा जो टाइटल है इसका मीनिंग क्या हुआ, ये टाइटल का मीनिंग होता है कि एक परेशान मन को शांत करना, ठीक है, एक परेशान मन को शांत करना, या फिर डिस्टर्ब यानी अशांत भी होता है, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, अशांत, ठीक है। तो अशांत मन को शांत करना। अब देखो ऐसे टाइटल क्यों दिया गया, किसका मन अशांत है, कैसे शांत किया गया, मोरल क्या है। बहुत ही अच्छी स्टोरी, लास्ट तक के बने रहेंगे। तो लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी translation. सबसे पहला हम यहाँ पे सेंटेंस देखते हैं, पसंद आने पे प्लीज आप लोग लाइक करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं, Once Buddha and his disciples stopped for rest near a lake. ठीक है, अब इसे धीरे धीरे पढ़ते हैं। एक बार बुद्धा, ये बुद्ध है, गौतम बुद्ध जी, भगवान बुद्ध, ठीक है, बुद्ध एंड और उसके हिस यानी उसके डिसाइपल्स, शिष्य, चेला, शिष्य, उसे हम शिष्य, विद्यार्थी उसे डिसाइपल्स कहते हैं, और उसके शिष्य स्टॉप्ड यानी रुके, स्टॉप यानी रुकना, स्टॉप्ड सेकेंड फॉर्म है तो रुके, फॉर के लिए, किसके लिए, रेस्ट, रेस्ट यानी आराम करने के लिए, नियर, नियर यानी पास के या पास में, अ लेक यानी एक, लेक यानी क्या होता है, लेक यानी होता है जिसे हम झील कहते हैं, ठीक है, झील, ताल, उसे हम लेक कहते हैं। और यहाँ पे आपको एक मिला वर्ड डिसाइपल्स, जिसका मतलब होता है शिष्य, ठीक है। तो क्या हुए, गौतम बुद्ध और उसके शिष्य आराम करने के लिए एक, अ, झील के पास रुके। अब क्या हुआ, Buddha asked one of his disciples, Buddha ने आस्क्ड यानी कहा, कुछ काम करने के लिए कहना, किसी को ऑर्डर देना, उसे भी आस्क कहा जाता है, और पूछना को भी आस्क कहते हैं। लेकिन यहाँ पे अपने शिष्य को कुछ चीज करने के लिए बोल रहे हैं, आगे आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे आस्क यानी कुछ चीज करने के लिए कहना। बुद्धा ने कहा, आदेश दिया, वन ऑफ हिज डिसाइपल्स यानी शिष्यों में से एक, तो हम वन ऑफ हिज ऐसे यूज करेंगे, वन ऑफ हिज यानी उसके शिष्यों में से एक।
ठीक है, अपने शिष्यों में से एक को कहा, to fetch him some water. Fetch him, अब यहाँ पे आप देखिए एक और वर्ड आपको मिल रहा है फेच। फेच यानी क्या होता है? फेच का मतलब होता है किसी चीज को जाकर लाना, लाने को भी फेच कहा जाता है, लेकिन जाकर लाओ ऐसे बोलते हैं, हम फेच का यूज करते हैं, ठीक है। तो क्या करो, जाकर लाओ, जाकर लाने के लिए हिम यानी उसे, सम वाटर यानी कुछ पानी लाने, कुछ पानी लेकर लाने के लिए कहा अपने शिष्य में से एक को। As he was thirty, sorry thirsty, as क्योंकि, ठीक है, एज यानी जैसे भी होता है, क्योंकि भी होता है। ही वॉज थर्स्टी यानी वे क्या थे, थर्स्टी। थर्स्टी का मतलब क्या होता है, प्यासे, क्योंकि वह प्यासे थे, ठीक है। एक एक चीज समझ आ रहा है आपको, प्यासे थे, इसने कहा जाओ पानी लेकर आओ। The disciple went to the lake, the disciple शिष्य वेंट यानी गया, टू द लेक यानी लेक गया, यानी कि झील गया। वेंट का यूज कर रहे हैं, गो की जगह गो यानी जाना, वेंट यानी गया, ठीक है। अब वो झील चला गया पानी लाने के लिए। हावेवर, अब हावेवर का मतलब क्या होता है, हावेवर इसे भी आप बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है। हावेवर का मतलब होता है हालांकि, ठीक है, हालांकि उसे हम हावेवर कहते हैं। ही सॉ उसने देखा, सी का पास्ट टेंस सॉ उसने देखा, ही सी वह देखता है, लेकिन ही सॉ उसने देखा, दैट यानी कि उसने देखा कि जस्ट देन, जस्ट देन यानी तभी, ठीक है, there were some people washing clothes in the lake. There were, अब देयर केवल सब्जेक्ट के रूप में यूज किया गया, वर यानी थे, सम पीपल यानी कुछ लोग, वॉशिंग तो वर के साथ वॉशिंग यानी धो रहे थे, वॉश करना यानी धोना, धो रहे थे, क्लॉथ्स यानी कपड़ों को, इन द लेक, इन यानी में, द लेक यानी झील में। क्लियर हो गया। ठीक तभी उसने देखा कि कुछ लोग वहां पे क्या कर रहे थे, कपड़े धो रहे थे झील में। Others were washing animals, others यानी अन्य और जो दूसरे लोग थे, वर वॉशिंग तो वॉज या वर के साथ एनजी फॉर्म पास्ट पर, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस रहा था, रही थी, इस प्रकार से। वर वॉशिंग धो रहे थे, एनिमल्स यानी जानवरों को, एनिमल्स आपको पता है, इंपॉर्टेंट वर्ड में इसे नहीं लूंगा, ठीक है, जानवरों को धो रहे थे। And yet another, yet another यानी और जो बचे हुए थे, और भी जो लोग थे, और भी अन्य लोग, मैन यानी आद-, आदमी, ठीक है, वॉज टेकिंग आ बुलक कार्ट। अब ये मैन केवल एक आदमी के बारे में बात हुई इसलिए मैन का यूज किया गया है, और एक से ज्यादा होता तो एम ई एन मैन का यूज करते हैं। और दूसरा आदमी वॉज टेकिंग, ये भी आपका past continuous tense, was taking यानी ले जा रहा था, ठीक है। अब बुलक कार्ट, अब देखिए बुलक कार्ट बहुत से लोगों को पता भी है, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा। बुलक कार्ट यानी होती है बैलगाड़ी, उसे हम बुलक कार्ट कहते हैं, ठीक है। तो बैलगाड़ी ले जा रहा था अक्रॉस द लेक, अक्रॉस यानी क्या होता है, आर पार, पार करना, द लेक तो झील के पार यानी झील से क्रॉस करके वो अपना बैलगाड़ी ले जा रहा था। अब क्या हुआ देखिए, The water was had sorry the water had become very muddy due to this. The water पानी, हैड बिकम हो गया था, ये आपका पास्ट परफेक्ट टेंस से गया था, चुका था, लिया था, तो पानी हो चुका था या पानी हो गया था, क्या हो गया था, वेरी मडी। मडी यानी क्या होता है, मड यानी होता है कीचड़, और मडी यानी आपको पता चल गया कीचड़ युक्त है ना, यानी हम बोल सकते हैं मैला भी बोल सकते हैं, या बहुत ज्यादा गंदा हो गया था, इस प्रकार से हम बोल सकते हैं। मडी ड्यू टू दिस, और पानी बहुत ज्यादा मैला हो गया था, due to, due to this, due यानी होता है के कारण, टू दिस यानी इसके कारण, किसके कारण, इन सभी के कारण, ठीक है। वो कपड़े धो रहे थे और उसके कारण गाड़ी को आर पार ले गए, जानवर नहला रहे थे, तो पानी मैली हो गई थी इन सब के कारण। अब क्या हुआ, the disciple return to Buddha, the disciple शिष्य, रिटर्न लौटा, रिटर्न यानी लौटना, रिटर्न सेकेंड फॉर्म है, लौटा, टू बुद्धा बुद्ध के पास, सेइंग दैट, सेइंग दैट यानी ऐसा कहकर, ऐसा कहकर, कैसे कहा उसने, it was impossible to drink the water from the lake. It was impossible यानी क्या था, इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल यानी होता असंभव, असंभव था, ऐसा हो ही नहीं सकता, असंभव था, टू ड्रिंक यानी पानी पीने के लिए, ठीक है, द वाटर पानी पीना, ठीक है, फ्रॉम यानी से द लेक, यानी कि उसने ये कहते हुए वो लौटा और क्या कहते हुए कहा उसने कि ये क्या है, वहां का पानी पीना, ठीक है, ये लेक का पानी पीना क्या है, पीने के लिए इम्पॉसिबल है, असंभव है, इसे नहीं पिया जा सकता, इतना ज्यादा वो पानी मडी है, इतना ज्यादा गंदा है, तो पानी पीने योग्य नहीं है, उसे नहीं पिया जा सकता। अब क्या हुआ, after about half an hour, after यानी के बाद, अबाउट यानी लगभग, अबाउट यानी के बारे में भी होता है, अबाउट यानी लगभग भी होता है। हाफ एन आवर, अब हाफ एन आवर यानी क्या होता है, आधा घंटा, उसे हम हाफ एन आवर कहते हैं, लगभग आधे घंटे के बाद Buddha sent the disciple once again to the lake. Buddha ने सेंट यानी भेजा, और भेजने को क्या कहते हैं, सेंड, उसमें डी और सेकंड फॉर्म टी होता है, बस इतना अंतर है। बुद्धा ने भेजा द डिसाइपल शिष्य को, वंस अगेन यानी एक बार फिर, अगेन यानी फिर से, वंस यानी एक बार, ठीक है, एक बार फिर, टू द लेक फिर से उसने झील भेजा उसी शिष्य को, भाई जाओ अब ले आओ पानी। अब क्या हुआ देखिए, he came back again saying that, वह केम यानी लौटा, बैक यानी वापस, वह वापस लौटा, अगेन यानी फिर से, सेइंग दैट यानी ऐसा कहते हुए, ऐसा कहकर, the water was too muddy, पानी बहुत ज्यादा मैला है, टू, टू यानी बहुत कभी, टू मच, टू मच हो गया, बहुत ज्यादा हो गया, ठीक है, टू हैवी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा वजन है, तो हम यहाँ पे टू का यूज करते हैं। टू यानी भी भी होता है, लव यू टू, मैं भी आपसे प्यार, ये टू दो दो तीन दिन अलग अलग यूज होता है, लेकिन यहाँ पे क्या मतलब है, टू मडी यानी बहुत ज्यादा मैला है, टू बी ड्रंक यानी पीने के लिए, पिए जाने के लिए पानी बहुत ज्यादा मैला है। अब क्या हुआ, आफ्टर सम टाइम, कुछ देर बाद, Buddha sent the same disciple again to bring him water. Buddha ने सेंट यानी भेजा, क्लियर हो गया सेंट सेंट का मतलब द सेम डिसाइपल, सेम यानी उसी, वही शिष्य को, अगेन यानी फिर से, टू ब्रिंग, ब्रिंग यानी लाना, ठीक है, टू ब्रिंग यानी लाने के लिए, क्या लाने के लिए, हिम यानी उसे, वाटर यानी पानी लाने के लिए उसे भेजा, from the same lake, same यानी उसी, वही लेक से, उसी झील से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो दो बार यूज हुआ, सेम यानी वही शिष्य को, उसी या फिर वही झील से, उसी या फिर वही, ऐसे यूज करते हैं, सेम बिल्कुल वही, ठीक है। दिस टाइम, इस बार क्या हुआ, द वाटर वाज क्लियर, पानी साफ था, क्लियर यानी क्या था, बहुत ज्यादा साफ था, शुद्ध था, पानी साफ था। एंड लुक्ड क्लीन, लुक्ड यानी दिख रहा था, क्लीन यानी साफ, लुक यानी दिखना, ठीक है, लुक यानी दिखना, लेकिन लुक्ड यानी वो क्या हो रहा था, दिखता था, क्या दिखता था, क्लीन, और इस बार पानी साफ दिखता था या फिर साफ दिखा, लुक्ड यानी दिखा, साफ दिखा इस बार दिख रहा था, क्यों नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि लुकिंग का यूज नहीं, वॉज लुकिंग, वर लुकिंग ऐसे यूज नहीं हो रहा है, इसलिए इस बार पानी साफ दिखा, क्योंकि पहले आता था तो मड्डी दिखता था, एक बार आया गंदा था, दूसरे बार आया मैला था, कुछ देर बाद फिर उसी को भेजा, ये भी सोचा होगा शिष्य भगवान बार बार बुद्ध जी भेज रहे हैं जबकि पानी गंदा है, बोल चुका हूँ, लेकिन भाई शिष्य है, गुरु की आज्ञा माननी पड़ी, और गुरु के जो कुछ बोलते हैं उसके पीछे कुछ ना कुछ ज्ञान छुपा होता है, वो जानता था तो फिर गया, लेकिन पानी क्या दिखा, साफ दिखा, ठीक है। The disciple then brought some water, the disciple शिष्य देन ब्रॉट, अब ये ब्रॉट क्या चीज है, जो अभी आपने ब्रिंग देखा ना, ब्रिंग यानी लाना, उसी का सेकेंड फॉर्म है ब्रॉट, ब्रिंग यानी लाना, ब्रॉट यानी लाया। तब उसने क्या किया, लाया सम वाटर, कुछ पानी लेकर आया, फॉर बुद्धा, फॉर यानी के लिए, बुद्धा बुद्ध के लिए कुछ पानी लेकर आया। अब देखिए यहाँ पे आपसे क्वेश्चन भी होने वाला है और उसका आंसर भी आपको देना है। बुद्धा आज डिसाइपल, बुद्धा ने आज यानी पूछा, अब यहाँ पे आज का मतलब हो रहा है पूछना, अपने डिसाइपल को कहा नहीं बोल रहे, अब उनसे पूछ रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, क्वेश्चन पूछ रहा है तो आज यानी पूछना, और वहां पे आज यानी किस कुछ चीज लाने के लिए कहा तो आज्ञा दिया, ठीक है। तो बुद्ध ने अपने शिष्य से पूछा, what did you do to make the water clean, ये पूरा क्वेश्चन है, ठीक है। What did you do to make the water clean, यानी तुमने क्या किया, डिड यू डू यानी तुमने क्या किया, टू मेक यानी करने के लिए, बनाने के लिए, द वाटर क्लीन यानी पानी को साफ करने के लिए तुमने क्या किया। पहले तो बोल रहे थे मड्डी है, गंदा है, तुमने क्या किया। तो अब देखिए उसका डिसाइपल क्या आंसर दे रहा है। द डिसाइपल सेड, शिष्य ने कहा, आई डिड नथिंग, नथिंग यानी कुछ भी नहीं, मैंने कुछ भी नहीं किया। तो डिड यानी करना हो, किया, पास्ट टाइम डू यानी करना होता है, उसी का पास्ट टाइम डिड होता है, लेकिन ये हेल्पिंग वर्ब के लिए डिड का यूज किया गया है और ये डू यानी करना, ठीक है। अलग अलग इसका वर्ब के रूप में भी यूज होता है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी यूज होता है। आई डिड नथिंग, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया।
I just let it be, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए let it be, let it be का मतलब क्या होता है, let it be यानी जाने देना। I just let it be, मैंने सिर्फ जाने दिया यानी अपने आप होने दिया। लेट इट बी यानी कुछ चीज होने देना, होने दो यार, लेट इट बी जाने दो, उसे हम लेट इट बी का use. I just let it be, मैंने सिर्फ जाने दिया। एंड इट क्लियर्ड, और ये क्लियर्ड हो गया यानी ये क्या हो गया, साफ हो गया। On its own, on its own यानी खुद से, ऑन इट्स ओन का मतलब क्या होता है, खुद से, अपने आप, तो हम वहां पे ओन यानी स्वयं से, खुद से। मैंने उसे छोड़ दिया, वैसे ही रहने दिया पानी को गंदा, और वो खुद से अपने आप क्या हो गया, साफ हो गया। अब देखते हैं उसके बाद, अब यहाँ पे देखिए थिंक है ना, यहाँ पे अब ये तो खैर इस क्वेश्चन जो पूछ रहे हैं वो लिखा हुआ है, वैसे इसका मतलब क्या है, थिंक टैंक, ये थिंक टैंक ऐसे यूज होता है। थिंक टैंक का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जो विशेषज्ञ दल होते हैं ना, जो स्पेशलिस्ट होते हैं, उनका समूह होता है, वो लोग कुछ क्वेश्चन पूछते हैं। तो वो लोग क्या क्वेश्चन पूछे यहाँ पे आप देख सकते हैं। क्या पूछे, what can we learn from this story. What यानी क्या, कैन यानी सकना, वी यानी हम, लर्न यानी सीख सकते हैं, फ्रॉम यानी से, दिस स्टोरी यानी इस कहानी से हम क्या सीख सकते हैं। भाई आपको कहानी पता चल गया, एंडिंग ये भी पता चल गया कि भाई पानी साफ हो गया, लेकिन पानी कैसे साफ हो गया, क्यों साफ हो गया, इससे इस स्टोरी से हम क्या सीख सकते हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो यहाँ पे लिखा भी गया है कि encourage your answer the question, ये ठीक है। यहाँ पे ये बोल रहा है कि आप अपना आंसर, ठीक है, नीचे दिया हुआ है आंसर, देखिए आप देख सकते हैं, लेकिन आप पॉज करके या थोड़ी देर, आप लाइव है तो पॉज नहीं कर सकते, बाकी सब पॉज करके, लाइव में भी पॉज होता है सॉरी, तो आप पॉज करके क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आप कि भाई आखिर इस, इसका आंसर क्या हो सकता है, मन में भी सोच सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आंसर दिया गया है तो आप पॉज करके चाहे तो आप वेट करके सोच भी सकते हैं कि आखिर क्या शिक्षा, शिक्षा मिल सकती है, लेकिन आंसर यहाँ पे ये दिया हुआ है कि हमें इससे क्या सीखने को मिला। ठीक है, स्टोरी से पानी कैसे साफ हुआ, हमें इससे क्या सीखने को मिला। तो देखिए इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है, जस्ट लाइक द मड, ठीक है, जस्ट लाइक यानी बिल्कुल वैसे, किसके जैसे, द मड यानी मड के जैसे, ठीक है, ठीक मिट्टी के जैसे या कीचड़, सॉरी मड यानी कीचड़, ठीक कीचड़ के जैसे, तो जस्ट यानी ठीक का यूज कर, ठीक कीचड़ के जैसे, इन द वाटर यानी पानी में ठीक कीचड़ के जैसे, सेटल डाउन, सेटल डाउन यानी होता है नीचे तह में बैठ जाना, ठीक हो जाना, नीचे बैठ जाना, सेटल डाउन होता है। ऑन इट्स, ठीक है, ऑन यानी पर, इट्स ओन यानी खुद से, ठीक है, बिल्कुल ठीक उसी तरह जिस प्रकार से पानी अपने आप पानी में क्या हो जाते है, सॉरी कीचड़ अपने आप पानी में सेटल डाउन यानी नीचे तह में बैठ जाती है, सेटल हो जाती है। When it was left alone, जब इट वॉज यानी उसे क्या किया गया था, लेफ्ट अलोन यानी अकेला छोड़ा गया। यानी भाई कीचड़ जब ऊपर पानी के आया तो कुछ नहीं किए, आप उसे साफ करने आओगे तो साफ नहीं होगा, उसे छोड़ दीजिए, अपने आप छोड़ दीजिए, धीरे धीरे वो कीचड़ नीचे सेटल डाउन होते जाएगा, नीचे बैठता जाएगा, तो और पानी अपने आप ऊपर का पानी साफ हो जाता है, आपने देखा होगा। तो केवल क्या करो, when it's was left alone, जब उसे अकेला छोड़ दिया गया यानी उसे छोड़ दिया गया खुद ब खुद। द माइंड टू यानी मन भी, अब यहाँ पर देखिए टू का यूज भी के लिए यूज हुआ, वहां पे टू यानी बहुत ज्यादा, तो देखिए हर हमको यहाँ पे सब चीज मिल गया। द माइंड टू यानी मन भी, हमारा जो मन भी, व्हेन डिस्टर्ब जब अशांत, जब अशांत होता है, परेशान होता है, ठीक है, जब हमारा मन क्या हुआ, परेशान होता है, will settle, will settle down यानी होगा, क्या होगा, सेटल डाउन यानी अपने आप सेटल हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। ऑन इट्स ओन यानी खुद से, अपने आप, उसे ऑन इट्स ओन कहते हैं, यानी अपने आप वो मन क्या होगा, सेटल हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। When you leave it alone, जब यू लीव आप इसे छोड़ देते हो, लीव यानी छोड़ना, इट अलोन यानी उसे अकेले छोड़ दे, अलोन यानी होता है अकेले छोड़ देना, ठीक है। गिविंग इट टाइम यानी उसे समय दो, ठीक है, is the best solution. Give it time यानी उसे समय देना, इज यानी है द बेस्ट सॉल्यूशन, सॉल्यूशन यानी क्या होता है, किसी भी चीज का हल, उसका हल क्या होता है, उसका हल ये है कि उसे समय देना, गिव इट टाइम। यानी इसका पूरा मतलब यहाँ पे हो रहा है कि जिस प्रकार से भाई पानी को, कीचड़ जो वाला पानी है उसे आप समय देते हो तो अपने आप समय देने पर वो कीचड़ अपने आप शांत हो जाता है, ऊपर का पानी साफ हो जाता है। उसी प्रकार से हमारा मन भी, हमारा जो परेशान मन है उसे भी क्या कर दो, अपने आप उसे छोड़ दीजिए, अकेले छोड़ दीजिए, मन को शांत छोड़ दीजिए। मन को शांत करने की कोशिश मत कीजिए, आप अपने आप मन को छोड़ दीजिए, टेंशन मत लेने दो, छोड़ दीजिए अपने आप। तो क्या होगा, उसे समय दीजिए, समय दीजिए, इज द बेस्ट सॉल्यूशन, ये सबसे अच्छा उसका उपाय है, उसका सबसे अच्छा हल है, सॉल्यूशन है, तरीका है कि वो मन को अकेले छोड़ दीजिए, वो अपने आप शांत हो जाएगा। ज़्यादा मत सोचिए क्या होगा कैसे होगा, मन अशांत है तो बिल्कुल छोड़ दीजिए, उस चीज़ के बारे में सोचिए ही मत, बिल्कुल मन को शांत छोड़ दीजिए, कुछ देर चुपचाप बैठ जाइए, किसी भी चीज़ के बारे में सोचिए मत, अपने आप मन आपका शांत हो जाएगा। जिस प्रकार से गौतम बुद्ध ने, भगवान बुद्ध ने अपने शिष्य को भेजा, बार बार उसने कहा कीचड़ है कीचड़ है, लेकिन उसे खुद पता चल गया जब वो दोबारा कीचड़ को देखा, अरे फिर से कीचड़ है, सब कोई चले गए फिर भी कीचड़ था, वेट किया उसने, अपने आप थोड़ी देर में पानी शांत हो गया। बुद्ध ने पूछा कि भाई पानी कैसे, तुमने क्या किया इसे शांत करने के लिए? उसने कहा मैंने कुछ नहीं किया, उसे जाने दिया, अपने आप होने दिया, थोड़ी देर वेट किया, पानी अपने आप साफ हो गया। उसी प्रकार से हमारा मन भी, जो हमारे मन में जो भी परेशानी दुविधाएं भरी पड़ी है, मन को छोड़ दीजिए, आराम से वेट कीजिए, अपने आप आपका मन शांत हो जाएगा। तो भी ये थी आज की स्टोरी, ये थी आज की मोरल। थोड़ी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करेंगे। यहाँ पे देखते हैं जो येलो किया हूँ, देखिए टू का यूज़ किया, बताया आपको भी, सॉल्यूशन यानी तरीका, हल जो होता है, ठीक है, है ना, लेट इट बी यानी छोड़ देना, ओन यानी खुद अपने आप, व्हाट डिड यू क्वेश्चन पूछा था, ब्रॉट यानी लाया, ब्रिंग लाना, ब्रॉट लाया, ठीक है। लुक्ड यानी दिखा, ये टी आपको पता था बहुत ज़्यादा, वो टू यानी भी, ठीक है। हाफ एन आवर यानी होता है आधा घंटा, इम्पॉसिबल यानी असंभव, बुलक कार्ट यानी बैलगाड़ी, मड्डी यानी होता है हम जो बोलते हैं मैला, मिट्टी भरा, ठीक है। और यहाँ पे हाउएवर यानी हालांकि, लेक यानी झील, फेच यानी किसी चीज़ को जाके लाना या मंगाने को भी फेच कहा जाता है। डिसाइपल यानी शिष्य, थर्स्टी यानी प्यासा, थर्स्ट थ, उससे थर्स्टी बना हुआ है। तो देखिए इस प्रकार से जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं ये सब आपको मिल गया है। तो स्क्रीनशॉट भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अभी एग्जाम वगैरह चल रहे हैं, नहीं कर पा रहा हूँ, जैसे एग्जाम वगैरह मार्च में कंप्लीट हो जाएगा सब बहुत सारे आपको स्क्रीनशॉट में, अ, pdf के रूप में बनाने वाला हूँ, उसे आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो भाई ये थी आज की story calming down a disturb mind. यदि आपको थोड़ी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।